बच्चो पिछले अध्यायों में हमने देखा कि लेखांकन क्या है और लेखांकन के कुछ सैधान्तिक आधारों के बारे में भी हमने जाना अब हम देखेंगे कि व्यवसाइक सौदे जिनका की हम लेखांकन के अंतरगत लेखा करते हैं वास्तों में उनकी उत्पत्ति कैसे होती है कैसे हम कहते हैं कि कोई व्यवहार जिनका हम लेखा कर रहे हैं किस प्रकार उनका उदय हुआ है यानि कि इसके अंतरगत जब हम क्रे वेवहार, विक्रे वेवहार, क्रे वापसी, विक्रे वापसी, संपत्तियों का विक्रे दाइतों का भुकतान इस तरह से बहुत सारी बातों की बारे में जब हम इनका अध्यान करते हैं तो ये वही बिंदू है जिनके आधार पर वेवसा चैन稱 एक लेने वाला और एक देने वाला उनके नाम से हम जानते हैं तो इन्हीं बिंदव आपर हम विस्तार से इस अध्याय में चर्चा करेंगे लेकिन इसके पहले हम कच उन बिंदव पर भी नजर डालले जिन शर्ब्दो को हम इस अध्याय के नंतरगत प्रयोक्ति करेंगे तो सबसे पहले यहां पर हम देखते हैं प्रमाणक क्या है वाउचर जिसके बारे में एक शौट में हमने पिछले अध्याय में भी देखा था वास्ताव में प्रमाणक जैसे की नाम से स्पस्ट है लेखांकन जब हम कर रहा हैं तो उसका एक प्रमाण है उसके लिए एक लिखित प्रमाण के रूप में ये प्रस्तुत किया जाता है, जो भी सौधे होते हैं वैपार में उनको हम यत्र तत्र कहीं पे भी नहीं लिख सकते, कोई न कोई उसका प्रमाण होना, कोई सबूत होना कि हाँ वास्तों में ये सौधे इस त्थी पर इस वेक् हलंके करते हैं, तो ये है प्रमाड़क, दूसरा होता है लेखांकन प्रमाणक क्योंकि प्रमाणक के बारे में जान गये हैं, अब अगर हम इसके साथ लेखांकन शब्द को जोड़ देते हैं तो ये लेखा पाल द्वारा यानि जो एक व्यक्ति अकाउंटिंग का काम कर रहा है उसके द्वारा बनाया गया एक प्रमाणक होता है जिसमें उस लेखा पाल के अधिक्रित हस्ताक्षर होते हैं जो लेखा पाल होता है अकाउंटेंट जो होता ह वो प्रमाणित करता है स्वेम कि हाँ उसने जो भी व्यपारिक सौदों के बारे में जानकारी दी है वो सत्य है और इसकी वो गैरंटी लेता है कि यह प्रमाणित है सत्य है तीसरा एक शब्द हम यहाँ पर देखेंगे नगत प्रमाणक, Cash Vouchers नाम से इस पस्ट हो रहा है कि कुछ ऐसे प्रमाणक होंगे जिनमें केवल नगत व्यवहारों की एंट्री होगी जिनमें केवल नगत लेंदेन की एंट्री होगी यानि नगत क्रे, नगत विक्रे, नगत प्राप्ती, नगत भुकतान के बारे में हम जिन प्रमाणकों का प्रयोग करेंगे वे सभी नगत प्रमाणक के अंतरगत आएंगे अगला बिंदु हमको यहाँ पर देखने को मिलेगा डेबिट प्रमाणक और क्रेडिट प्रमाणक तो पहले जानते हैं कि डेबिट प्रमाणक क्या है तो डेबिट वॉल्चर जो होते हैं वो सभी तरह के भुकतान से संबंधित जो राशियां हम लिखते हैं वो सारी की सारी डेविट प्रमारक के अंतरगत आती हैं यहाँ पर नगद प्राप्ति नगद भुकतान नगद विक्रान इसके आधार पर हम देखते हैं कि हमको भुकतान किन किन चीज़ों करना है अगर हमने किसी से नगद माल खरीदा है तो वहाँ पर हमको नगद भुकतान करना है अगर हमने किसी प्रकार की कोई संपत्ती किसी से ली है तो हमको वहाँ पर नगद भुकतान करना है अगर हमने किसी दाइतु का भुकतान करना है तो वो भी नगद होगा तो इस तरह के जित क्रेडिट प्रमाणक यानि जितनी भी प्राप्तियां होंगी जो भी हम रिसीब करेंगे करने वाले हैं जिन अमाउंट्स को वो सारे के सारे जो है वो क्रेडिट प्रमाणक में चले जाएंगे चाहे हम देनदारों से कुछ प्राप्ति करें किसी संपत्ति के विक्रह से कुछ प्राप्त हो वस्तों के नगद विक्रे से प्राप्त हो कहीं से भी जो भी प्राप्ति आएंगी वो सारी की सारी प्राप्तिया क्रेडिट प्रमाड़क में चली जाएंगे अगला जो एक शब्द हम देखेंगे वो होगा गैर नगद प्रमाड़क या जिसे हम कहते हैं हस्तांतरन प्रमाड़क तो अभी जिन प्रमाणकों की हम बात कर रहे थे चाहे वो डेबिट प्रमाणकों या क्रेडिट वहाँ पर हम नगत प्राप्ती या नगत भुकतान की बात कर रहे थे लेकिन इन से हट के जो तीसरा यहां पर हम प्रमाणक की बात कर रहा है गैर नगध, یعنی इनसकी अंतरगत उन सभी वेभारों का लेखा किया जाता है जो उधार होते हैं, जिनका कैश या नगध वेभार से कोई संबंद नहीं होता है। जैसे उधार क्रे, उधार विक्रे, क्रे वापसी, विक्रे वापसी इस तरह के जो गैर नगत वेवार होते हैं वो सभी वेवार गैर नगत प्रमाणक के अंतरगत शामिल किये जाते हैं साथ ही हम यहाँ पर एक महतुपूर्ण पॉइंट जो सुनेंगे वो होगा लेखांकन समीकरण जब हम अपने अंतिम खाते बनाते हैं, अंतिम सिति विवरण बनाते हैं तो वहाँ पर हम देखते हैं कि संपत्ती के सिति क्या है और दाइत्वी के सिति क्या है हम देखते हैं कि संपत्ति और दायतों का जो कॉलं होता है जो टोटल होता है वो बराबर हो रहा है यानि कि एक concept हम यहाँ पर यह लगा लेते हैं कि वर्ष के अंत में संपत्यों का मूल और देताओं का मूल दायतों का मूल दोनों बराबर होता है और वहाँ पर वो balance sheet close होताती है तो उनी संपत्यों और दायतों के मूल को जिस प्रकार हम स्थिती विवरेंट में प्रस्तूत करते हैं उसी तरह की प्रस्तूती एक समी करण के माध्यम से भी की जा सकती है जिने हम लेखांकन समी करण कहते हैं किस तरह से हम इसका निर्मान करेंगे आगे इस अध्याय में हम और विस्तरत रूप से इसके बारे में जानेंगे तो फिलाल ये ऐसे बिंदू थे जिनके बारे में हम बार-बार इस अध्याय में अध्यान करेंगे देखेंगे और बार-बार ये बिंदू हमारे जो विश्य हैं उसके अंतरगती आते रहेंगे यही कारण था कि इनका इनकी प्रकार होते हैं और उसके अंतरगत कौन कौन से उनकी विशेस्ताएं होती हैं तो प्रमाणकों के बारे में जैसे कि हमने जाना कि एक लिखित दस्तावेज होते हैं और एक ऐसे दस्तावेज होते हैं जो किसी भी व्यवहार के लिए प्रमाणित करते हैं कि हां वास्तों में वो व्यभार किये गए हैं लिखांकन अधिकारी जो होता है वो अपने हस्ताक्षर के द्वारा उन दस्तावेजों को प्रमारित करता है कि वास्तों में इस तिथी को इस तरह के व्यभार किये गए हैं और फिर उनके आधार पर आगे के लिखांकन कारी किये जाते हैं आइए प्रमाणक को और अच्छी से जानने के लिए इसकी कुछ परिभाशाओं को देखें। और्थर डबलू होम्स के अनुसार प्रमाणक किसी सौदों के समर्थन में एक प्रलेखिये सबूत है। बॉटली बॉइ के अनुसार प्रमाणक को लेखा पुस्थकों में दर्शाई गई किसी प्रविष्टी के समर्थन में एक प्रलेखिये सबूत के रूप में परिभाशित किया जा सकता है। तो आपने देखा कि सभी परिभाशाओं में लगबग यह माना गया है कि प्रमाणक जो है लेखों का समर्थन करते हैं और उसके वास्तविक्ता का यह प्रमाण होते हैं कि वास्तों में इस तरह के व्यवहार जो है वो व्यपारिक रियाओं के अंतरगत किये गए हैं। अब अगर हम बात करें प्रमाणकों के विश्यस्ताओं की तो हमने इनकी जो परिभाशाएं देखे इनके अर्थ के बारे में हमने जाना उसी क्याधार पर हम इसके कुछ विश्यस्ताओं को बिंदुवार यहाँ पर हम उनका अध्यन कर सकते हैं। प्रमाण होते हैं केवल मौखिक नहीं या याद रखा गया और कभी याद रहेगा और वो लिख दिया जाएगा इस तरह के प्रमाण नहीं होते बलके स्पस्ट रूप से लिखे गया प्रमाण होते हैं। दूसरा इनके विशेश्ता यह है कि लेखों का अधार होते हैं। हम आगे की वेपारिक क्रियाओं में चाहे हम जनरल पोस्टिंग करें या उसके आधार पर हम लेजर बनाएं फिर ट्रायर बैलेंस बनाएं। इन सभी लेखों का जो आधार होता है वो वाउचर ही होता है प्रमाण की होता है। तीसरा सौदो की संपूर जानकारी प्रमाण को के अंतरगत सौदे कब हुए किन के द्वारा हुए किन दो पक्षकारों के बीच में हुए उसकी डेट क्या थी और किस तरह के सौदे हैं उधार है या नगध है किस तरह के सौदे हैं इसकी पूरी की पूरी जानकारी जो है वो प्रमाणकों के अंतरगत दे दी जाती है अगला एक बिंदु हम देखते हैं कि शुद्धता यहां पर बनी रहती है क्योंकि हमने देखा कि एक शॉटकट में कोई जानकारी नहीं रहती बलकि पूर रूप से जानकारी रहती है जैसे जितने लोगों के बीच में भी जो व पूरी तरीके से शुद्ध हैं अगले एक विशेष्टा हम यह देखते हैं कि साधन है यह बलकि साध नहीं है यानि कि लेखों का आधार है यह ऐसा साधन है जिसकी आधार पर आगे जो लेखांकन है उसका कारेसंपन किया जाता है तो यह प्रमाणक की विशेष्टाएं थ विशेष्टी इसके अंतरगत किन-किन चीजों को शामिल किया जाता है यानि कह सकते हैं कि क्या है इसकी विशेष्टू आईए देखते हैं इसकी विशेष्टू में जो जिन-जिन तक्ठियों का उलेख किया जाएगा उनकी सूची कुछ इस प्रकार से होगी सबसे पहले तो इसमें फर्म का नाम लिखा जाएगा और स्थान लिखा जाएगा कि वो फर्म कहां पहनाम और पता लिखा जाएगा दूसरा इसमें जो लिखा जाएगा वो होगा कि तयार करने की विधी क्या है किस विधी से यह तयार किया जा रहा है तीसरा यहां पर हम देखेंगे कि प उसके बाद यहां पर हम देखेंगे कि शुद्ध राशी क्या है कितनी राशी के लिए प्रमाणक तयार सुद्धता होती है कि जिस व्यक्ति ने उसको तयार किया है वो अपने वहाँ पर अधिक्रित हस्ताक्षर करता है, यह प्रमाणित करता है कि वास्तों में जो लेखे किये गए हैं वो सही है, शुद्ध है, तो यह किसकी विशेविस्तु होती है कि लिखने वाला, तयार करने वाला जो व्यक्ति होता है, वो अपने हस्ताक्षर करता है, स इसके बाद यहाँ debit और credit किये गए सौधों का शीर्षक लिखा जाता है की कौन-कौन से विशल्षक कर चाता है और साथ में अधिक्रित वैक्ति के जो भी उनका अधिकारी है उससे यहां पर हस्ताक्षर लिये जाते हैं तोह यह पूरी विशयव स्थ है लेकिन इसको सिस्टमेटिक हम किसी प्रमानक में दाएं या बाएं या बीच में किस तरह से हम इसको सेट करके लिखते हैं इसको जानने के लिए आईए प्रमानक का एक प्रारूप देखते हैं यहां हम एक प्रमाणक का नमूना देख रहे हैं जिसमें हम देखते हैं कि सबसे पहले जैसे कि हमने इसके विशय वस्तु में देखा था कि यहां पर हम फॉर्म का नाम लिखेंगे जैसे यहां पर उधारन की तौर पर दिया गया है लिखेंगे दाइन भॉपल की सबस्क्राइबैल देखेंगे और साथ मैं उसका का राश्य यहां पर हम अमाउनग लिखेंगे , तो हम पर उसको total करके बंद कर देंगे और पर नीचे हमने credit के लिए जगह बनाई है वहाँपर credit bank के लिए जो मदें होंगी उनको लिखेंगे और amount में उनकी राशिर के total लिखकर हम बंद कर दिंगे Received rupees के लिए हमने क्याfel column बनाया है वहाँ पर जो total राशिर हम प्राप्त हुई है वह हम लिखेंगे और voucher के नीची हम देखते है कि तीन लोगों के tussen रहोंगे एक accountant होगा लेखा पाल जिसने इस voucher का निर्मान किया है दूसरा जिसके अंडर में वो इस voucher को बना रहा है यानि manager जो है प्रबंधक जो है form का वो हस्ताक्षर करेगा और तीसरा जो proprietor है वेल साय का जो स्वामी है उसका हस्ताक्षर यहाँ पर कराया जाएगा अब आये देखते हैं कि प्रमानक के प्रकार क्या है प्रमानक के प्रकार को अगर हम देखें तो इनको हम दो भागों में बाढ़ सकते हैं अनुमोदक प्रमानक और लेखांकन प्रमानक इसमें भी कई वर्गी करण है जैसे हम देखते हैं कि जो अनुमोदक प्रमाणक है वो अपने आप में दो भागों में बटा है एक होता है तीसरे पक्षकार द्वारा तयार किये गए प्रमाणक जिसे हम बाह ये प्रमाणक भी कहते हैं अनमुदक प्रमाणक कहते हैं और दूसरा यहां पर हम देख रहे हैं कि वेबसाई द्वारत तयार किये गए प्रमाणक जिन्हें हम आंतरिक प्रमाणक भी कहते हैं दूसरा इसका जो रूप है वो है लेखांकन प्रमाणक अब लेखांकन प्रमाणक को भी हमें आपर दो भागों में बाढ़ देते हैं कौन-कौन से दो भाग एक नगत प्रमाणक और एक गैर नगत प्रमाणक यहां हम देखते हैं कि नगत प्रमाणक भी दो भागों में बट लाइन से पढ़ेंगे जानेंगे समझेंगे कि वास्तों में ये किस तरह के प्रमाणक है इनका इनमें किन-किन विश्यवस्तों का समावेश होता है और इनका प्रारूप कैसा होता है तो आए सबसे पहले देखते हैं कि अनुमोदक प्रमाणक क्या है जब हम बात करते हैं अनुमोदक प्रमाणक की तो यहां पर हम उन प्रलेखों के बारे में बात करते हैं जो किसी व्यवसाइक व्यवहार का एक प्रमाण प्रस्तुत करते हैं और साथ ही हम देखते हैं कि ये दो प्रकार के होते हैं बाह अनुमोदक प्रमारक और आंतरिक अनुमोदक प्रमारक वे प्रमारक है जो किसे तीसरे पक्षकार के द्वारा थर्ड पार्टी बनाती है इनको तो कौन-कौन से प्रमाड़क तीसरे पक्षकार द्वारा तयार केगे प्रमाड़क ये बाह अनुमोदक प्रमाड़क कहलाएंगे एक उधारन हम देखते हैं यहाँ पर जैसे मान लिजे कि विक्रेता से प्राप्त जो रशीद है ये कहलाएगी बाह अनुमोदक प्रमाड़क उधार माल का बीजक जो उधार माल के संबन में जो बीजक तयार किया गया है उसे भी हम यहाँ पर बाहय अनुमोदक प्रमाणक मानेंगे साथ ही हम देखते हैं कि मकान मालिक से प्राप्त जो रसीद है वो भी बाहय अनुमोदक प्रमाणक के अंतर गताएगी या फिर हम यहाँ पर देखते हैं डेबिट नोट और क्रेडिट नोट जो होते हैं वो भी बाय अनुमोदक प्रमाड़क के अंतरगत आते हैं अब जो यहाँ पर हम इसका दूसरा प्रकार देख रहे हैं आंतरिक अनुमोदक प्रमाड़क तो क्या है आंतरिक अनुमोदक प्रमाणक हम यहां पर देखते हैं कि ऐसे प्रमाणक जिन्हें वेवसाई जो है वो खुद तयार करता है वे आंतरिक अनुमोदक प्रमाणक कहलाते हैं इसके अंतरगत हम यहाँ पर जमा पर्ची प्रतिपर्ण और दूसरा जो होता है वो चालान पर्ची का प्रतिपर्ण दोनों को शामिल यहाँ पर हम करते हैं अब तीसरा जो प्रमाणक है याने की दूसरा भाग जो है प्रमाणक के प्रकार का वो है लेखांकन प्रमाणक लेखांकन प्रमाणक जैसे कि हमने पहले भी देखा था कि एक ऐसा प्रमाणक है जिसे लेखापाल जो है वो स्वेम तयार करता है और यही कारण है कि यह बहुत शुद्ध होते हैं बहुत प्रमाणित होता है और लेखापाल और साथ में अधिकरित व्यक्ति जो होता है वो उ और इसके अंतरगत हम डेबिट प्रमानक और क्रेडिट प्रमानक को शामिल करते हैं तो जब हम डेबिट प्रमानक यानि कि डेबिट वाउचर्स की बात करते हैं तो इसमें जैसी कि हमने पहले भी देखा था कि सभी प्रकार के नगत भुकतान आते हैं चाहे वो किसी प्रत्य सब्सक्राइब और इसी आंतरिक प्रमाड़क का जो दूसरा रूप है क्रेडिट वाउचर उसके अंतरगत समस्त प्राप्तिया आती है चाहे वह किसी भी क्रेडिट वाउचर के अंतरगत आती है तो आईए देखते हैं डेबिट प्रमाड़क की विश्य विस्तु क्या है इनमें किन-किन विश्यों को किन-किन तथ्यों को शामिल किया जाता है सबसे पहले यहां पर जब हम डेबिट प्रमाड़क का निर्मान करेंगे तो उसमें हम फर्म का नाम लिखेंगे साथ ही उसमें हम लेखांकन प्रमाणक का जो क्रमांक है उसका उलेख हम करेंगे उसके बाद हम इसमें तिथी लिखेंगे जिस तिथी को वो वाउचर तयार किया जा रहा है उसका हम डेट लिखेंगे और उसके बाद हम यहाँ पर संशिप्त वर्णन करेंगे जिसके संबन में वो voucher बनाएगे है जिन वेभारों के संबन में उन वेभारों का हम यहाँ पर एक संशिप्त वर्णन करेंगे और उसके बाद हम देखेंगे यहाँ पर कि लिखने वाला कौन है लिखने वाले का हस्ताक्षर रहेगा साथ में अधिकरित वेक्ति का भी हस्ताक जब किया जाएगा तो उसका प्रारूप क्या होगा किस तरह से इन बिंदूओं को हम वाउचर में अंकित करेंगे इसे समझने के लिए आये हम इसका प्रारूप देखते हैं डेविट प्रमाणक का एक नमूना हम यहां पर देख रहे हैं जिसमें हम देखते हैं कि इस वाउचर के अंतरगर्थ सबसे पहले हम यहां पर पॉंप का नाम और पता डालेंगे जैसे कि यहां पर हमने पॉंप का नाम मेसर श्री राम ट्रेडर्स और व्यास गली राइपूर इस तरह से डाला है तो यह पहली जो विशेवस्तु हमने देखी थी नाम और पता वाउचर का हमने लिख लिया उसके बाद बाई और हम यहां पर देखते हैं कि प्रमाणक संक्या हमने लिखी हुई है दाई और यहां पर हमने डेट डाला है वो डेट जिस्तिती को इस लिखेंगे जैसे कि उदारन सरूप कंप्यूटर यहां पर उसने खरीदा है तो कंप्यूटर खाता डेट रोकर खाता से इस तरह से होगा और कंप्यूटर उसने नगत खरीदा कितने में यह राशी यहां पर इसका यहां पर संशिप्त बर्नन करना होगा और इसकी जो हम देखते हैं कि बाई और जो प्रबंधख है वह स्ताक्षर करेगा और दाई और जिसने नहीं सरस्पाइब जो लेकापाल है अकाउंटेंट जो है वह यहां पर स्ताक्षर करेगा और ए प्रविस्थिस्टिय और यहां पर त!」 कि तो आपने देखा कि किसे डेविट प्रमानक मेंThank आई इन विषयवस्थु वाउचर के बारे में जैसे कि हमने जाना कि सभी प्रापत्यों का उल्यग क्यां पर होता है और उनके संबंद में इन vouchers का निर्मान किया जाता है इन के विशह वस्तु क्या होती है तो सबसे पहली बात है कि इसमें firm का नाम और पता लिखना है किस firm के लिए वह voucher ready क्या रहा है तिथी क्या होगी डेट हमको लिखना है वाउचर जिस दिन निर्मान क्या जा रहा है उसकी तिथी क्या है साथ में हम इसमें लेक करते हैं वाउचर क्रमांक का बहुत सारे वाउचर हम अपने वहभार में बनाते हैं और उनकी आधार पर लेखे करते हैं तो कभी अगर खूजना हो कि किस से किस पर आधारित है वो लेखे इनका बेस क्या है, तो क्रंवांक कहा पर लिखना जरूरी हो जाता है, तो हम यहाँ पर फिक्रंवांक लिखते हैं और उसके बाद सौदो का संशिप्ट विवरण जैसे क करते हैं वैसे ही क्रेडिट वाँचर के लिए भी यहां पर जो वेभार में जो सौधि किये गए हैं उनका एक संशिप्ट विवरण हम यहां पर लिखते हैं उसके बाद हम देखते हैं कि यहां सौधो की शुद्ध राशी भी लिखी जाती है कितनी कि लिए उसके बाद यहां पर जो तयार करने वाला व्यक्ति या उसके प्रमाणत करने के लिए कि उसके देख रेख में यह वाउचर तयार किया है और सात में यह उस अधिक्रित व्यक्ति के भी अस्ताक्षर लेगा जिसके अंडर में वो काम करता है या इस वाउचर का निर्माण किया जा रहा है और साथ में यहां पर अनुमोदक प्रमाणक क्रमांक भी लिखना आवश्यक होता है तो किस प्रकार इन विशह वस्तों के आधार पर क्रेडिट वाउचर का निर्माण किया जाता है इसे जानने के लिए आई हम क्रेडिट वाउचर का एक नमूना देखते हैं क्रेडिट प्रमाणक के बारे में हम यहां पर देख रहे हैं कि सबसे पहले जैसे कि हमने विशय वस्तों में देखा यहां उपर हम परम का नाम और पता लिख लेंगे जैसे कि हम यहां पर देख रहे हैं श्री अन्वान प्रेडरस प्राइवेट लिमिटेड नया पारा लखे अंकित कर लेंगे और उसके बाद हम इस तरह का एक कॉलम बना लेंगे जिसमें हम जो भी हमारे क्रेडिट विवहार यहां पर हुए हैं उसका एक संशिप्त विवर्ण प्रस्तूत कर देंगे चाहे वह स्थाई संपत्यों के विक्रे से संबंधित हो यह किसी भी प्रकार की ज 40,000 रुपए और यहीं पर हम इसको टोटल करके बंद कर देंगे और साथ में हम नीचे देख रहे हैं कि यहां पर हम मैनेजर का हस्ताक्षर लेंगे और जो लेखा पाल जिसने इस वाउचर का निर्माण किया है उसका हस्ताक्षर यहां पर होना चाहेंगे तो आपने देखा कि किस प्रकार इन नगद प्रमाणकों के अंतरगत हम डेबिट और क्रेडिट प्रमाणक की विशय वस्तू को उनके जो प्रारूप होते हैं उसके अंतरगत हम लिखते हैं अगला एक रूप जो हम देखते हैं प्रमाणक का जिसे हम कहते हैं गैर नगत प्रमाणक यानि की नाम से इस पस्ट हो जाता है जिसमें नगत वेवहारों की प्रविश्टी हम नहीं करते हैं जो किवल उधार वेवहार या गैर नगती वेवहार के अंतर गताते हैं तो इन में हम किन-किन विशय वस्तों को शामिल करते हैं आई इस पर एक नजर डालें तो यहां पर भी अन्य प्रमाणकों की तरह ही जो फर्म का नाम होता है पता होता है उसकी तिथी होती है और साथ में क्रमांक होता है लिखने वाले के हस्ताक्षर होते तो बिलकुल जैसे हमने debit और credit voucher में जिन विशयवस्तों को शामिल किया था लगबग उन्हें विशयवस्तों को शामिल करते हुए हम यहाँ पर जो गैर नगत भुकतान प्रमाणक है उनको हम शामिल करते हैं अब यहाँ यह जो प्रमाणक होते हैं गयर नगदी, वो उधार क्रे उधार विक्रे ये क्रे वापसी, विक्रे वापसी सम्पत्यों का जो हस्तांतरण है, कुछ इस तरह से जो गयर नगदी ये कriयाएं होती है, उसके कारण ये बनाया जाते हैं, तो जाहिर से बात है कि इनका प्रारूप जो होता हैं तो किस तरह से उसका प्रारूप एक हमारे सामने आता है हस्तांतरन प्रमाणक या गैर नगत प्रमाणक का नमुना हम यहाँ पर देख रहे हैं जैसे कि हमने विशय वस्तों में देखा कि सबसे उपर जो फॉर्म है उसका नाम होगा और साथ में पता होगा तो फॉर्म का नाम यहां मेसर्स सतिश ट्रेडर्स व्यास गली मालवी रोड राइपुट इस तरह से लिखा हुआ है यहां हम बाई और प्रमाड़क ट्रमांक लिखेंगे और दाई और जो है वो तिति अंकित की जाएगी उसके बाद हम देखते हैं कि इस पूरे गैर नगत प्रमाड़क को दो भागों में बाट दिया जाएगा डेबिट और क्रेडिट जो है वहां पर कौन से डेबिट राशी आ रही है उसका एक संचिप्त वर्णन हम यहां पर करेंगे और जो अमाउंट है उसकी राशी है उसको उसके सामने दाई और जो राशी का कौलम है वहां पर लिखेंगे और वहीं पर हम उसको क्लोज कर देंगे कुल अमाउंट लिखकर जैसे आहां पर पर टैंथाउजन लिख कि क्लोज कर दिए अब उसके नीचे हम क्रेडिट वेभार का एक संचिप्त विवरें लिखेंगे और उसी तरह से जिस तरह हमने debit वेवहार की राश्री लिखी थी यहां पर हम credit वेवहार की राश्री को भी लिखेंगे और वही पर उसको close कर देंगे यहां हम देख रहे हैं कि अलग-अलग अब debit और credit वावारों के लिए राशी के column को हम अलग-अलग स्थान पर close कर दे रहे हैं और यह जो प्रमानक हमने तयार किया है उसको प्रमानित करने के लिए सबसे last में यहां पर प्रबंधग जो है manager जो है वो अस्थाक्षर करेगा और साथ में लेखा-पाल याने accountant जिसने इस प्रमानक को तयार किया है उसका अस्थाक्षर कराया जाएगा तो हमने अभी तक देखा बहुत सारे प्रमानक कैसे बनाये जाते हैं क्या इनके प्रारूप होते हैं कौन-कौन से विशेवस्तु को इनके नतरकत शामिल किया जाता है अब हमारा जो अगला और मुख्य टॉपिक है इस शेप्टर का वो है लेखांकन समीकरण जिसके बारे में हम संशेप में पहले भी जान चुके हैं अंतिम खाते याने जिन्यम स्थती विवरण बोलते हैं वहाँ पर हम एक और संपत्ती और एक और दाइत्यों का लेखा करते हैं वास्तों में यह जो संपत्या और दाइट तो हैं यह एक दूसरे के बराबर होने का इनका प्रकृती है वो लगी रहती है और यही कारण है कि लास्ट में जब हम इन आर्थिक चिट्टों का टोटल करते हैं तो संपत्य और दाइट तो दोनों बराबर आते हैं जिने हम कहते ह है कि हमारी बैलेंशीट टैली हो जा रही है यानि कि टोटल जो है वो दोनों साइड का बराबर हो जा रहा है कुछ हमको यहां बीच में डालने पड़ते हैं क्योंकि साल भर कि जब हम क्रियाओं पर एक नज़र डालते हैं तो देखते हैं कि बहुत सारे अप्रत्यक्ष आया प्रत्यक्ष वह हुए और साथ में संपत्यों के मूले में कमी व्रद्धी हुई दायतों के मूले में कमी व्रद्धी हुई तो इन सभी समायों जुनों को जब हम ध्यान में रखते हुए एक स्थिति विवरण अंतिम चिठ्था बनाते हैं तो यहां पर हम देखते हैं कि ब का लिकर समीकरन बनाते हैं तो प्रतेक सिती में हर स्टैप में संपत्ती और दाइतों का जो मुल्य होता है वो बराबर होता है तो लेखांकन समीकरन जिन आधार पर बनाये जाते हैं जिन चिट्टों के आधार पर क्या है यह चिट्टे और किस तरह से इनका लेखा किया जाता हम देखें तो हम देखते हैं कि एक और हम दाइतों को लिखते हैं और दूसरी और हम संपत्यों को लिखते हैं कुछ नमूनों के अधार पर कुछ संपत्य और दाइतों यहां पर दिये गए हैं जैसे दाइतों साइड में हम देखते हैं कि पूंजी हो सकती है लेंदार हो सकते दो लाख बैंक सेरिन बीस हजार वैसे ही हम देखते हैं कि संपत्ति साइट में जो एंट्री है उसमें रोकड है 15000 बैंक में रोकड है 10000 देंदार है 7000 अंतिमिसकंद है 25000 पनीचर है 15000 मिशीनरी है 50000 तो दोनों साइट का जब हम टोटल देखते हैं तो 22000 संपत्ति और 22000 दाइट दोनों का जो टोटल है वह बराबर होता है तो इस पूरे इस्थिति विवरंट से यह बात इसपर सबस्ट हो जाती है कि वेवसाई की कुल संपत्ति 22000 है जिसमें से एक लाग जो है वह वेवसाई की स्वामी द्वारा लाए गई पूंजी है जिसे हम यहाँ पर देख रहे हैं और बांकी जो 22000 जो बचता है वह संपत्ति की जो बाहें देताएं होती है उनसे वह प्राप्ति किया गया है अब अगर इसे इस्थिति वतन समीकरन बनाते हैं तो